एमपी पुलिस की वेबसाइट से ये जो character certificate बन रहा है, इसको बनाने के लिए कल लगभग एक घंटे पैंतालीस मिनट का टाइम लगा और इस एक घंटे पैंतालीस मिनट के वीडियो में जो मेन चीज़ है वो केवल पाँच या दस मिनट की है। और ये जो समय लगा मुझे, ये लगा मुझे इसके सर्वर के कारण, क्योंकि यहाँ पर लॉगिन आईडी, रजिस्ट्रेशन, पासवर्ड सब बना लिया, उसके बाद करीब 25 बार ट्राई करने के बाद ये प्रॉपर तरीके से लॉगिन हो पाया या काम कर पाया, क्योंकि यहाँ पर सर्वर की बहुत एरर आ रही थी। तो इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है। सर्वर के कारण बहुत सारी समस्याएं आ रही थी, बार बार लॉगिन करते थे, आगे जाते थे, ये बाहर फेंक देता था, लेकिन फिर भी हमने इस वीडियो को कंप्लीट किया है। यहाँ पर दो तीन चीज़ें हैं जो मैं आपको वीडियो स्टार्ट होने के पहले ही बता देना चाहता हूँ। यहाँ पर आपको जो डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं वो डॉक्यूमेंट आप जो सबसे पहले आप रख लें, वो एक तो अपनी पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो आप जरूर अपने पास रखें। इसके अलावा दो डॉक्यूमेंट आपको और लगने हैं अपलोड करने के लिए, और दो गवाह की डिटेल। गवाह मतलब जो आपके आसपास लोग रहते हैं, जो आपको गवाही के रूप में आपको प्रूफ करते हैं। दो दो लोगों के और नाम आपको लगेंगे, और उनके अलावा दो लोगों के नाम के अलावा दो लोगों के नाम के अलावा जो चीज़ लगनी है वो मैं बताता हूँ। ये देखिए, यहाँ पे एक लिस्ट में आपको दिखा रहा हूँ। ये है निवास प्रमाण पत्र, पहचान प्रमाण पत्र, आयु प्रमाण पत्र, पासबुक है या पासपोर्ट है, बैंक पासबुक है, जाति प्रमाण पत्र है, विकलांग प्रमाण पत्र है, स्वास्थ्य सुरक्षा स्मार्ट कार्ड है। ये जो लिस्ट दिख रही है इसमें से कोई भी दो चीज़ आप अपने पास रख लें, क्योंकि इसमें से दो जो फाइल है वो आपको अपलोड करनी पड़ेगी। पीछे आप देख पा रहे हो लिखा है दो पहचान पत्र अपलोड करें, ठीक है। तो यहाँ पर ये आगे चल के अभी जो वीडियो में आपको दिखाएंगे वहाँ पर ये एक्चुअली ये जो पोर्शन ये ओपन नहीं हो रहा था उस टाइम पे जब हमने वीडियो क्रिएट किया था, इसलिए ये मैं आपको अलग से दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर ये जो भाग आएगा इसमें दो वीडियो, दो डॉक्यूमेंट जो है आपको अपलोड करने को मांगे जाएंगे। और इसके अलावा एक चरित्र प्रमाण पत्र की जब अपलोड हो जाएगा ये दोनों डॉक्यूमेंट तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देने लगेगा। अपलोड करें और जब दोनों अपलोड हो जाए इस प्रकार से दिखाई दे तो उसको बंद करें, ऑप्शन पे क्लिक करके बंद कर दें, ठीक है। तो यहाँ पर आवेदक का विवरण, पता, शपथ पत्र, गवाह, जितने ऑप्शन आ रहे हैं, जहाँ पर फोटो अपलोड का है वहाँ पर थोड़ा सा समस्या आती है, समय लेता है, लेकिन थोड़ा सा इंतजार करें और उसको अपलोड करें। तो चलिए वीडियो देखते हैं और पूरी प्रोसेस को समझिएगा क्या होने वाला है, कैसे करना है, क्योंकि अब चरित्र प्रमाण पत्र बनाते समय आपको चालान काटने की आवश्यकता नहीं पड़ती। विदाउट चालान डायरेक्ट ऑनलाइन आपका जो है पेमेंट होता है। कैसे होता है वीडियो में लास्ट तक देखिए, आपको जानकारी मिल जाएगी।
तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं चरित्र प्रमाण पत्र यानी कि character certificate किस प्रकार से बनाए जा सकते हैं।
character certificate बनाने के लिए दो तरीके होते हैं। पहला ऑफलाइन तरीका होता है। ऑफलाइन तरीके का मतलब ये हुआ कि एक आवेदन आपको लिखना है और उस आवेदन में आपको जो आपके थाना प्रभारी है उसके नाम पर आवेदन रहेगा,
और इसके अलावा उसमें आपको ये जानकारी देनी है कि चरित्र प्रमाण पत्र की आवश्यकता आपको क्यों है। इससे संबंधित पूरी जानकारी आवेदन में लिखें। एक सौ रुपये का चालान आप काटें, उस चालान को और उस आवेदन को एक साथ अटैच करें और जाकर अपने थाना में, यानी जो आपके एरिया का थाना लगता है वहां पर जाकर जमा करें और ऑफलाइन माध्यम से वहां से जो आपका चरित्र प्रमाण पत्र है वो प्राप्त कर लें। दूसरा ऑनलाइन तरीका होता है और ऑनलाइन तरीके के लिए आपको जाना है citizen dot M P police dot G O V dot in, ये वेबसाइट है। यहाँ पर जाने के बाद आपको सबसे पहले एक न्यू रजिस्ट्रेशन, अपने लिए एक लॉगिन आईडी पासवर्ड क्रिएट करना है और यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करें। अगर आप एमपी ऑनलाइन या सीएससी संचालक है और आपका कोई कस्टमर आपके पास आता है इस प्रकार से चरित्र प्रमाण पत्र के लिए, तो यहाँ पर जो लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाएंगे आप उस कस्टमर का बनाएंगे, ठीक है। मतलब जिसके लिए चरित्र प्रमाण पत्र बनाना है यहाँ पर उसका प्रोफाइल बनेगा। तो यहाँ पर नागरिक पंजीकरण आपके सामने ओपन हो गया है। यहाँ पर आपको जाकर कुछ जानकारी भरनी है, लाइक आपका यहाँ पर नाम आपको टाइप करना है, मोबाइल नंबर यहाँ पर आपको टाइप करना है, इसके अलावा ईमेल आईडी आपको यहाँ पर टाइप करनी है। इसके बाद एक लॉगिन आईडी यहाँ पर आपको बनानी है। इसके बाद नीचे की तरफ जाकर पासवर्ड आपको एक क्रिएट करना है, यहाँ पर सेम पासवर्ड आपको डालना है और इन सबको करने के बाद सबमिट करें बटन पे क्लिक कर देंगे। सबमिट करें बटन पे क्लिक करने के बाद एक ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर, जो मोबाइल नंबर आपने डाला है वहाँ पर आएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करके इसे वैलिडेट करेंगे। तो यहाँ पर हमारे पास ओटीपी आ चुका है, इसको हम करेंगे वैलिडेट। ओटीपी सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपको इस प्रकार से मैसेज लिख के आ गया है, user created successfully, please log in using your user name and password. अगर आप यूज़र नेम और पासवर्ड भूल भी गए हैं तो आपके मोबाइल पर एक मैसेज आ जाएगा जिसमें आपका यूज़र नेम और पासवर्ड आपको लिख के दिखाई देने लगेगा। इसके बाद यहाँ पर जो भी आपका यूज़र नेम और पासवर्ड है वो यूज़र नेम पासवर्ड आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ये जो कैप्चा दिया गया है वो कैप्चा आपको यहाँ पर फिल करना है और इसे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपका डैशबोर्ड आपको दिखाई देने लगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको दिख रहा है सेकंड ऑप्शन चरित्र प्रमाण आवेदन, चरित्र प्रमाण पत्र आवेदन, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपके पास कुछ ऑप्शन आ रहा है, चरित्र प्रमाण पत्र आवेदन जोड़ें, चरित्र प्रमाण पत्र आवेदन का संशोधन करें या चरित्र प्रमाण पत्र के लिए आवेदन देखें। तो हमको करना है आवेदन जोड़ें, ठीक है, क्योंकि हम एक नया आवेदन करना चाहते हैं। चरित्र प्रमाण पत्र आवेदन जोड़ें, इस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार से आवेदक विवरण, पता, शपथ पत्र, गवाह सूचना, शुल्क राशि, ये पांच ऑप्शन आपको यहाँ पर दिखाई देने लगे हैं। यहाँ पर आप सबसे पहले आपको आवेदक विवरण भरना है। यहाँ पर आपको अपना प्रथम नाम, इसके अलावा यहाँ पर लास्ट में अंतिम नाम। यहाँ पर सिलेक्ट करने के बाद माता या पिता यहाँ पर आप सिलेक्ट करें। इसके बाद यहाँ पर फादर नेम, देन यहाँ पर आपको जेंडर सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, जो भी मोबाइल नंबर से आपने स्टार्टिंग में रजिस्ट्रेशन किया है। यहाँ पर जितने भी रेड पॉइंट आपको दिख रहे हैं वो कंपलसरी रूप से भरने हैं, अदरवाइज़ जिनमें रेड पॉइंट नहीं है उन्हें आप छोड़ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जन्म तिथि आपको एंटर करनी है, आपकी डेट ऑफ बर्थ जो भी है वो यहाँ पर आप एंटर करें और आप इसे कैलेंडर से भी सिलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज़ डायरेक्ट भी आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डायरेक्ट टाइप कर दिया। इसके अलावा यहाँ पर तस्वीर अपलोड करें एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके पास एक अपलोड का पैनल आ जाएगा, जिस पर आप अपनी फ़ोटो यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। इस ऑप्शन पर दस्तावेज अपलोड करें ऑप्शन पे यहाँ पर चूज़ फाइल पे क्लिक करें। यहाँ जाने के बाद जो भी आपकी इमेज है उसको अपलोड करें। अपलोड करने के बाद यहाँ पर फाइल का विवरण दें, जिसमें आप अपना यहाँ पर लिख सकते हैं पासपोर्ट साइज फ़ोटो। इसके बाद अपलोड करें ऑप्शन पर क्लिक करें। फ़ोटो अपलोड करने के बाद यहाँ पर सबमिट करें ऑप्शन पे क्लिक करें। इसके बाद आपका यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आएगा जो कि है एड्रेस, जिसमें आपको वर्तमान एड्रेस यहाँ पर डालना है। ग्राम, तहसील, जिला, पुलिस स्टेशन जो भी आपका लगता है, पिन कोड, कितने समय से आप यहाँ पर रह रहे हैं, ये सभी ऑप्शन लिखकर इसे जोड़े बटन पर क्लिक करके ऐड कर दें। इसके बाद तीसरा ऑप्शन आता है आपका शपथ पत्र, जिसमें ये आपको जानकारी देनी है कि क्या आपके विरुद्ध कोई आपराधिक प्रकरण है, इसे हम नहीं कर देंगे। फॉर्म में उपलब्ध कराई गई सभी जानकारी सही है, इसे हम चेक करेंगे। यहाँ पर दो पहचान पत्र आपको अपलोड करने हैं। दो पहचान पत्र में आप अपना पैन कार्ड, पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस, इन तीन में से कोई भी दो ऑप्शन के माध्यम से, दो चीज़ों के माध्यम से आप यहाँ पर इसे सर्च ऑप्शन पे क्लिक करके अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद गवाह सूचना में जाएं तो यहाँ पर दो गवाह यानी कि दो आपके ऐसे व्यक्ति जिन जो आपको जानते हैं, उनकी डिटेल आपको यहाँ पर फिलअप करनी है, उनका पुलिस स्टेशन क्या है और गवाह नंबर टू सेम जानकारी आपको यहाँ पर फिलअप करनी है, देन इसको सबमिट करना है। लास्ट ऑप्शन आता है शुल्क राशि, क्या आप बीपीएल कार्ड धारक हैं? अगर हाँ तो ठीक है, नहीं है तो इसे नो पर क्लिक करें और सबमिट करें। यहाँ पर आपको चरित्र प्रमाण पत्र हेतु आवेदन के लिए किसी भी प्रकार का शुल्क यहाँ पर अभी आपको दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन जैसे ही हम इसे सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद यहाँ पर इसे हम सभी ऑप्शन को भर लेते हैं। यहाँ पर भरने के बाद ये जो फाइल हमको अपलोड करनी है, इस फाइल पे हम क्लिक करेंगे।
चरित्र प्रमाण पत्र के लिए सारे ऑप्शन फिलअप करने के बाद पहले यहाँ पर जो चालान का ऑप्शन आता था उसकी जगह पर अब आने लगा है शुल्क भुगतान का, ठीक है। तो यहाँ पर जब आप करेंगे तो आपका सेवा अनुरोध संख्या इस प्रकार से आपका जनरेट हो जाएगा, दिनांक आएगा, कितने बजे पंजीकृत किया ये डिटेल आएगी, है ना। तो यहाँ पर आप सेवा जो ये ऑप्शन आ रहा है, आपका नंबर आ रहा है सेवा अनुरोध नंबर, उसे आप चाहें तो सेव करके रख सकते हैं। इसके बाद भुगतान करें ऑप्शन यहाँ पर आ रहा है, डायरेक्ट आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। पहले यहाँ पर आपको एमपी ट्रेजरी की जो वेबसाइट होती थी चालान वाली, वहाँ पर जाना होता था, वहाँ पर जाकर आपको चालान काटना होता था सौ रुपये या दो सौ रुपये का, और वो चालान आपका पुलिस हेड पे जाता था। लेकिन यहाँ पर अब अलग से चालान का ऑप्शन ना देकर जब आपका कंप्लीट रजिस्ट्रेशन हो जाता है तो रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देने लगता है डायरेक्टली पेमेंट का, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पेमेंट ऑप्शन पे डायरेक्टली जाना होता है और ये भुगतान कर एक ऑप्शन दिखाई देता है, यहाँ पर जाते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कुछ इस प्रकार से ये ऑप्शन दिखाई देने लगे, एप्लीकेंट, एप्लीकेशन का नाम, applicant name, applicant mobile number, reference number, amount दिख रहा है और पेमेंट गेटवे आपका है यहाँ पर एमपी ऑनलाइन। पे बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर पेमेंट गेटवे एमपी ऑनलाइन के माध्यम से आप इसको पेमेंट कर पाएंगे। और कौन-कौन से ऑप्शन यहाँ पर पेमेंट के आपको मिलने वाले हैं ये हम देख लेते हैं कि क्या ये डायरेक्टली सिर्फ एमपी ऑनलाइन के माध्यम से होता है। जी, कियोस्क के माध्यम से भी कर सकते हैं और सिटीजन लॉगिन के माध्यम से भी आप कर सकते हैं। तो सिटीजन लॉगिन पे अगर अपन क्लिक करेंगे तो आपके पास सारे ऑप्शन हैं, यहाँ से आप यूपीआई के माध्यम से भी कर सकते हैं और किसी भी ऑप्शन से आप कर सकते हैं। इसका मतलब जो इसकी सौ रुपये की पेमेंट होनी है अब वो चालान की जगह पर आप ऑनलाइन कर सकते हैं। और अगर आप एमपी ऑनलाइन की आपकी लॉगिन है तो आप अपने एमपी ऑनलाइन को लॉगिन करके भी पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ सिटीजन पे क्लिक करके आप कोई भी ऑप्शन, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, यूपीआई है, आपका एसबीआई का आपका बैंक है, तो आप जो ऑनलाइन भी पेमेंट कर सकते हैं। तो ये बहुत सारे ऑप्शन हैं जिसके माध्यम से आप आसानी से इसकी पेमेंट कर सकते हो। पेमेंट करने के बाद ये आपका जो आवेदन है ये सबमिट हो जाएगा और सबमिट होने के बाद ये आपको बाय मेल आपको आपने जो मेल आईडी डाली है या मोबाइल नंबर डाला है उस पर आपको जानकारी इसकी प्राप्त हो जाएगी। और बहुत आसान अब हो गया है इसको बनाना। पहले चालान आपको अलग से काटना पड़ता था, अब यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट की सुविधा दे दी गई। तो केवल इतना अंतर आया है पहले और अब जो character certificate बनना है।